पहानपुर जिले के 56 प्रात्मिक शिक्षक और शिक्षिकाओ को पिछले पाश महीने से वेतन नहीं मिल पाया है। इसको लेकर अब शिक्षिकाओ ने मद्यप्रदेश के मुख्यमंत्री और अपने भाई शिवराज सिंग्चोहान से वेतन मिले ताकि वे रक्षा बंदन का पर्व बना सके इसकी गोहार लगाई है। बहनों का कहना है कि यदि हमको रक्षा बंदन जैसे पर्व में भी हमारा पाश महीने का रुखा हुआ बेतन नहीं मिलता है तो हम अपने परिवार भाई के साथ रक्षा बंदन का पर्व नहीं बना सकते हैं। इसके लिए उन्होंने मांग की है। शिक्षिका बहनों को रक्षा बंदन के पर्व पर अधिक चिंता सता रही है। यदि रक्षा बंदन के पर्व से पहले उनको वेतन मिलता है तो उनके परिवार में भी खुशी और अच्छे से परिवार के साथ रक्षा बंदन का पर्व मना पाएंगे। शिक्षिका जोती ने जानकरी देते हुएं बताए कि मध्य प्रदैस के सभी जीलों में एक साथ न्युक्तिया हुई थी, सभी जीलों के शिक्रथे शिक्षकशिकाओ की न्युक्ति के बाध से उनको वेतन मिलना शुरू हो गया है, लेकिन हमको पांच महीने हो गया है, वेतन बाइन को देना करना हो हम लोग कर सकते हैं श्रद्द रोपिया अब परात्मिक् सिख्चा के विवाग में प्रात्मिक में। अब कहा को चैते हैं। अब कहा में को मताइप हो चैते हैं। हम चाहतें कि जल तो जल हमारी सेल्वी के चमस्या और दूर हो जालेगा मेरा नाम जोती परस्ते है मैं चन्वाडा जिले से